हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप सब ठीक ठाक होंगे, बढ़िया होंगे और आपका शौक शिकार भी ठीक ठाक चल रहा होगा, बिल्कुल मेरी तरह। दोस्तों आज मैं आपको एक जानकारी इस वीडियो में दूंगा। मैं आपको जो है इस वीडियो में जानकारी दूंगा, दो जानकारी दूंगा इस वीडियो में। जो आपके मान लो कोई इम्पोर्टेंट मुर्गी है और उसने जो है अंडा दिया है और वो किसी कारण किसी वजह से उसमें कोई मुर्गी की ठोंग लग जाए या छोटी मोटा जो है अंडे में बहुत ही नाम मात्र ही बारीकी सा क्रैक आ जाए, जो आपको निगाहों से दिख रहा हो कि हाँ ये थोड़ा बहुत क्रैक हो गया, अंडा थोड़ा बहुत टूट गया है, तो आप जो है उसे मुर्गी के नीचे अंडा रखने के बाद में क्या उसे वो मुर्गी प्रॉपर तरीके से अंडा हैच होएगा, क्या उसमें से जो है बच्चे निकलेंगे या नहीं निकलेंगे। तो दरअसल बात क्या है, जो मैंने अभी आपको छोटे छोटे बच्चे दिखाए थे, उन जो उसकी माँ है वो कुछ खास है, इम्पोर्टेंट है, तो उस मुर्गी का जो है अंडा दिया था उस मुर्गी ने, तो वो किसी कारण से जो छोटा सा उसमें जो एक डेंट सा आ गया था, थोड़ा सा क्रैक हो गया था। तो जो मेरे भाई एक मेरे मित्र मेरे साथ खड़े थे, तो उन्होंने मुझसे कहा था कि ये अंडा चलो रख के देख लेते हैं, मुर्गी के नीचे बच्चा निकलेगा कि नहीं निकलेगा अंडे हैच करने करते समय। तो मैं उन भाई से मैंने जो क्लियर बता दिया कि इसमें से जो है बच्चा नहीं निकलेगा। और मैं आपको दूसरी बात बता दूं, यदि मुर्गी के नीचे जब आप अपनी मुर्गियों को, कुड़क मुर्गी को बिठाते हैं अंडे हैच के लिए, तो यदि मुर्गी को हो गए हैं अठारह दिन और यदि किसी कारण से भी किसी भी वजह से मुर्गी का अंडा जो अठारह दिन हो गए हैं, अंडा जो टूट गया है, तो उसे जो ना आप उसमें, और आपको लग रहा है कि उसमें जो बच्चा है, अंडा तो टूट गया, तो और उसे जो ना आप तो उसमें से कोई दिक्कत नहीं है, किसी भी तरीके से जो आपसे थोड़ा बहुत जो है या थोड़ी बहुत टेप वेप से, एक तो कपड़े, एक तो पिन्नी वाली टेप टेप होती है डॉक्टरों वाली, या आप जो है एक एक जो पिन्नी वाली टेप होती है वो तो खैर अंडे पर नहीं चिपकेगी, लेकिन जो एक दूसरी होती है जैसे कि वो लगाते हैं ग्लूकोज लगाते हैं, जो आपने देखा होगा जो हाथ में ड्रिप लगाते हैं डॉक्टर, तो एक कपड़े कैसी जो कॉटन कैसी वो टेप होती है बैंडेड, तो उसे लगाते हैं और उसे जो ना तो वो आसानी से जो अंडे के ऊपर चिपक जाएगी। एक बार मेरे साथ ये ऐसी घटना घटी थी, ऐसा वाक्य हुआ था, तो मैंने जो है वो कॉटन वाली जो बैंडेड जो है वो चिपका दी थी, जो इसमें ग्लूकोज ड्रिप लगाते हैं डॉक्टर। तो और अठारह दिन बाद जो उसका मुंह थोड़ा सा जब अंडे बच्चे ने क्रैक कर दिया तो वहाँ से जो थोड़ा सा छोड़ दें, क्योंकि वो थोड़ा सा सांस लेता रहेगा बच्चा, तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और यदि आप देखते हैं मुर्ग जब चिक्स अंडे हैच करती है, चिक्स निकलते हैं, तो वो थोड़ा सा अंडे क्रैक होने लगते हैं, तो आप जो है ना उसे हाथ से निकालने की कोशिश करें ताकि बच्चा जो है उसमें फंस के ना ख़त्म हो जाए और आप जो है उसमें से उस थोड़ा बहुत ही निकालें, उसमें जो एक खून सा निकलने लगता है, ब्लड ब्लड सा, तो पानी पानी सा, तो इस तरीके का जो है यदि पानी निकल रहा है तो उसे जू का तू ही रख दें। एक दो घंटे बाद जो है जहाँ से हमारा छोटे चिक्स होते हैं वो अपना खाना पीना वहीं से जो है सर्वाइव करते हैं, जो जर्दी होती है अंडे की, तो उसे दो एक दो घंटे बाद जो सारा जो है अपने एब्जॉर्ब कर लेगा बच्चा, और दो घंटे के बाद जो है वो उसे आप हाथ से आसानी से छोल सकते हैं और बच्चा जो है आसानी से वो निकल जाएगा, एज पूरी तरीके से कंप्लीट हैच हो जाएगा। ठीक है, ये कुछ जानकारी थी। मैं उम्मीद करता हूँ कि जानकारी अच्छी लगी होगी, बढ़िया लगी होगी। यदि आप भी मुझसे कुछ मुर्गियों से संबंधित कुछ भी जानकारी लेना चाहते हैं या इस वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। कोई भी आपका सवाल है मैं वीडियो के माध्यम से उसका उत्तर दूंगा। ठीक है दोस्तों, मुर्गा और मुर्गी से संबंधित जानकारी मैं आपको इसी चैनल पर जो है कंप्लीट जो जानकारी है मैं आपको देता रहूँगा। बस आप चैनल साथ ही बने रहिए, जुड़े रहिए। दोस्तों video पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।